दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन गोदारा। आज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं कि जो स्कूल व्याख्याता का प्रथम प्रश्न पत्र है उसमें मैंने कौन सी बुक्स पढ़ी थी और आपको कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए। तो दोस्तों ईमानदारी से जो मैंने बुक्स पढ़ी थी वही पुस्तकें मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा जो मेरे पास है और वही बुक्स मैं आपको बता रहा हूं। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ और चलो चलते हैं दोस्तों अपने बुक्स की ओर। दोस्तों बुक्स बताने से पहले मैं शॉर्ट में आपको आरपीएससी के द्वारा निर्धारित स्कूल व्याख्याता का जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसका सिलेबस बता देता हूं कि इसके सिलेबस में सबसे पहला पोर्शन है इतिहास का, जिसमें राजस्थान की हिस्ट्री रहेगी और इंडियन हिस्ट्री रहेगी, पंद्रह क्वेश्चन मिलेंगे और ज्यादा जो रेशो है वो इंडियन हिस्ट्री का रहेगा इसमें। इसके बाद मेंटल एबिलिटी के चार क्वेश्चन आएंगे और सांख्यिकी के चार क्वेश्चन आएंगे, मैथमेटिक्स सेकेंडरी लेवल के चार क्वेश्चन आएंगे और मेंसुरेशन यानी क्षेत्रमिति के चार क्वेश्चन आएंगे, सामान्य हिंदी के चार आएंगे और जनरल इंग्लिश के भी चार क्वेश्चन मिलेंगे आपको। करंट अफेयर के आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे, जनरल साइंस के पांच मिलेंगे, इंडियन पॉलिटी के पांच मिलेंगे और राजस्थान का भूगोल ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान के पांच मिलेगा और एजुकेशनल मैनेजमेंट शैक्षिक प्रबंधन के आपको मिलेंगे पंद्रह क्वेश्चन। तो दोस्तों इसमें रेशो सबसे ज्यादा किसका रहा, यानी इतिहास के सबसे ज्यादा क्वेश्चन आएंगे पंद्रह और उसके बाद एजुकेशन मैनेजमेंट के पंद्रह यानी तीस और दस क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के यानी चालीस, तो तीन पोर्शन से ही आगे। इसके टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे, पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे और आपके जो एग्जाम होगा वो डेढ़ सौ मार्क्स का होगा, हर प्रश्न है वो दो नंबर का होगा। दोस्तों अब बात करते हैं अपने बुक्स के बारे में कि मैंने कौन सी बुक्स पढ़ी थी। तो कोई भी एग्जाम हो दोस्तों उसकी हर कोई कंप्लीट गाइड पढ़ता है और पढ़नी भी चाहिए। तो मैंने पढ़ी थी कंप्लीट गाइड लक्ष्य की। दोस्तों लक्ष्य में से मैंने हिंदी, इंग्लिश और मैनेजमेंट बिल्कुल भी नहीं पढ़ा और आपको भी ये सजेस्ट करूंगा कि इसमें से ना पढ़े। और एक बात और है कि अगर आप पहले से लक्ष्य पढ़ते आ रहे हैं और एग्जाम की भी आपने लक्ष्य पढ़ी है तो आप लक्ष्य पढ़िए, नहीं तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप इससे बेटर है कि आप पेनोरमा की गाइड पढ़ें, क्योंकि जो ज्यादा क्वेश्चन आए हैं ना वो पेनोरमा से हिस्ट्री में और जो जनरल साइंस है वो पेनोरमा की बहुत शानदार दे रखी है। अगर आपके पास दोनों नहीं है तो आप पेनोरमा लेके आना, नहीं तो लक्ष्य पहले से पढ़ रहे हो तो लक्ष्य ही लेके आना। अब दोस्तों मैं आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही बुक बता रहा हूँ। जैसे पहले है हिस्ट्री, तो हिस्ट्री के लिए दोस्तों मैंने पढ़ी थी नाथ पब्लिकेशन की हिस्ट्री, पवन भवरिया के द्वारा लिखी हुई। दोस्तों इतनी शानदार बुक है, ज्यादा बड़ी भी नहीं है, छोटे साइज की बुक है और इस बुक से पंद्रह में से पंद्रह क्वेश्चन आए थे। श्रीमान पवन भवरिया का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि अगर ये आप बुक नहीं लिखते तो हमारा तो चयन भी नहीं होता। बहुत शानदार बुक है।
हर टॉपिक के पीछे क्वेश्चन भी दे रखे हैं अच्छे खासे, तो आप इस बुक को जरूर पढ़ें, बहुत शानदार बुक है ये। अब दोस्तों बात करते हैं मेंटल एबिलिटी की। तो मेंटल एबिलिटी के लिए दोस्तों मैंने मेंटल एबिलिटी लक्ष्य से ही पढ़ी थी। इसके अलावा यूएस शेखावत बुक की भी हेल्प ली थी। यूएस शेखावत तो बहुत शानदार बुक है, वो आप पढ़ सकते हो। और उससे सस्ती लेनी आपको तो आप सिखवाल भी प्रेफर कर सकते हो। अगर आपके पास सिखवाल की रीजनिंग की बुक है तो वो आपके काम आ जाएगी। दोस्तों अब बात करते हैं गणित की। तो गणित के लिए दोस्तों मैंने तो क्या किया था, दसवीं और नौवीं की जो बुक्स होती है, जो पुराने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की और जो नई माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक्स है, उनकी हेल्प ली थी, कुछ नई और कुछ पुरानी की। ये बुक्स मेरे पास है। तो इस टाइप की बुक्स आप भी, क्योंकि इसमें थोड़ा बेसिक लेवल दे रखा होता है, तो जो जो आपकी प्रश्नावली है वो प्रश्नावली आप इनमें से निकाल सकते हो। दोस्तों मैथ में मैं यही राय दूंगा कि आपको चाहे मैथ कितनी भी वीक है, आप पूरे के पूरे मैथ नहीं छोड़ोगे। मेरे भी वीक थी मैथ, तो मैंने क्या किया था, जिसमें सांख्यिकी और जो क्षेत्रमिति है वो ही किया था। मैंने जो अपने प्राकृत संख्या बहुपद वाली जो प्रश्नावलियां थी वो छोड़ दी थी, चार क्वेश्चन छोड़ दिए थे और मैंने आठ का टारगेट किया था। और रियल बात यह अभी मैंने ज्यादा प्रैक्टिस नहीं की थी तो दिक्कत हो गई थी एग्जाम के अंदर और मैं प्रश्न अटेम्प्ट भी नहीं कर पाया था। दो क्वेश्चन आठ में से मेरे सही थे और मेरे छह रह गए थे और सूत्र वगैरह भूल गया था। तो जो क्षेत्रमिति के सूत्र है दोस्तों पक्के रट लेना। और मेरी तो यही राय है कि अगर आपके आसपास कोई कोचिंग है और अच्छे कोई मैथमेटिशियन है गुरुजी, तो आप उनकी जरूर हेल्प लेना। अब आगे आती है दोस्तों हिंदी। तो हिंदी में दोस्तों मैंने पढ़ा था नवीन हिंदी व्याकरण, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का है नवीन हिंदी व्याकरण, ये 2014 का जो संस्करण है ना वो है ये। तो नया संस्करण नहीं पढ़ना आपको, पुराने वाला जो नवीन हिंदी व्याकरण है वो पढ़ना है, इसमें गलतियां नहीं है। इसके साथ ही मैंने पढ़ी थी राघव प्रकाश बुक, हर भर्ती में पढ़ते आ रहे हैं और कोई क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाता। आप दोनों पढ़ लोगे, हिंदी जो नवीन हिंदी व्याकरण है और राघव प्रकाश की बुक है, तो कोई बाहर कुछ नहीं जाएगा। इसके बाद अपन बात करते हैं इंग्लिश की। तो इंग्लिश में दोस्तों अगर आपका अच्छा खासा लेवल है तो आप high school English grammar and composition पढ़ सकते हो, मैंने तो ये पढ़ी थी। अगर ये इंग्लिश टू इंग्लिश है, अगर इससे थोड़ा सा लो है आपका लेवल इंग्लिश में, तो आप यही रेन एंड मार्टिन की बुक है जो इंग्लिश टू हिंदी भी आती है, यानी हिंदी भी दी होती है उसमें, तो वो पढ़ सकते हो। और इससे भी लेवल कम है तो आप लुसेंट की या अरिहंत की जो बुक पढ़ सकते हो। और इससे अरिहंत वाले से भी अगर आपका लेवल कम है तो आप जो दसवीं बारहवीं के जो संजीव इंग्लिश कोर्स होते हैं या एक्सीलेंट होती है वो पढ़ सकते हो। इंग्लिश में दोस्तों मैं यही राय दूंगा भाई आपने दसवीं बारहवीं में जो टॉपिक पढ़ रखे हैं उन पर प्रैक्टिस करने की जरूर कोशिश करना, पूरी की पूरी इंग्लिश मत छोड़ना। दोस्तों अब बात करते हैं करंट अफेयर की। करंट अफेयर में ध्यान देने वाली बात यह है, अभी आप एक बार सिलेबस को अच्छी तरीके से देख लेना है भी आपके सिलेबस में कौन कौन से टॉपिक है और कौन से नहीं है, क्योंकि जो मंथली मैगजीन आती है, जैसे क्रोनोलॉजी है तो क्रोनोलॉजी के अंदर तो बहुत सारे टॉपिक दे रखे होते हैं, तो आप एक बार देखोगे कि आपके सिलेबस में क्या है क्या नहीं है, तो क्रोनोलॉजी पढ़ना आसान हो जाएगा, क्रोनोलॉजी आधी रह जाएगी। तो आपको क्या है दोस्तों, हर महीने की क्रोनोलॉजी पढ़नी है और उसको जो जो आपके टॉपिक सिलेबस में है वो पढ़ना है। इसके साथ ही दो महीने की जो मुम्मल आती है वो निकालनी है आपको, हर दो महीने वाली मुम्मल आपको पढ़नी है। इसके अलावा दोस्तों आपको पढ़ना है, एग्जाम के नजदीक में आपकी बुक आएगी, वार्षिक की बुक आती है, तो उसमें से आपको स्पेशल विनोद जी स्वामी की बुक्स आएगी वार्षिक की, तो वो पढ़नी है। उसमें से दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल और कम मटेरियल दे रखा होगा। इतने दिन तो वो केसरी पब्लिकेशन से बुक आती थी और अब वो नाथ पब्लिकेशन से आने लगी। तो आप विनोद जी स्वामी राइटर को देखकर बुक जरूर लेके आना। दोस्तों अब बात करते हैं जनरल साइंस की। तो जनरल साइंस में दोस्तों मैंने पढ़ी थी नाइन्थ और टेंथ की जो विज्ञान की बुक है अपने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की, वो पढ़ी थी। ये टेंथ की और ये नाइन्थ की। इसकी खास बात दोस्तों ये है कि इन बुक्स के अंदर आपको जो सिलेबस दे रखा है, हमारा जो सिलेबस है फर्स्ट ग्रेड का, उसके अकॉर्डिंग दोनों में क्या है सारे लेसन आपको मिलेंगे। इसके साथ ही अगर लक्ष्य की गाइड आपके पास है तो लक्ष्य की गाइड से विज्ञान पढ़ेंगे, और अगर पेनोरमा की गाइड है तो पेनोरमा की गाइड से आप विज्ञान पढ़ोगे। दोस्तों अब आते हैं अपने पॉलिटी पे। तो पॉलिटी के लिए दोस्तों मैंने पहले लक्ष्य की गाइड पढ़ी, लक्ष्य गाइड के बाद परीक्षा वाणी बुक पढ़ी थी, भारतीय संविधान और राजव्यवस्था, बहुत अच्छी बुक है दोस्तों, हर टॉपिक इसमें मिल जाएगा और टॉपिक के पीछे अच्छे शानदार क्वेश्चन भी दे रखे हैं। इसके अलावा अगर आपके पास एम लक्ष्मीकांत है तो एम लक्ष्मीकांत को भी आप रेफरेंस दे सकते हो। इसके बाद अपने आते हैं ज्योग्राफी के ऊपर। तो ज्योग्राफी के लिए दोस्तों मैंने लक्ष्य की गाइड से ज्योग्राफी पढ़ी थी। अगर आपके पास पेनोरमा की गाइड है तो पेनोरमा की गाइड से आप ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। और आपका राजस्थान के भूगोल के अंदर अगर थोड़ा और वीक है, अगर आप मैप के द्वारा सीखना चाहते हो तो आप उज्जवल राजस्थान मानचित्रावली बुक की हेल्प ले सकते हो। जो आप, आपके टॉपिक है सिर्फ आपको वही पढ़ने हैं। दोस्तों अब बात करते हैं शैक्षिक प्रबंधन की। तो शैक्षिक प्रबंधन की दोस्तों सबसे बेस्ट बुक है वो है राठ पब्लिकेशन की, बहुत ही शानदार बुक है, एस एस यादव राइटर इनके। मैंने भी ये बुक पढ़ी थी दोस्तों। अब इसमें क्या है कि अगर आप इसको नवीन संस्करण ले रहे हो एग्जाम के पास तो, तो आपको कहीं कुछ इंटरनेट की सहायता नहीं लेनी पड़ेगी। नहीं तो आपको अगर पुरानी है तो जैसे कोई भी टॉपिक है, मान लीजिए एनसीईआरटी है, तो एनसीईआरटी की आपको साइट पर जाकर उसके बारे में थोड़ा देखना है, कोई कुछ जो डेटा चेंज हो सकता है तो वो डेटा आप इंटरनेट की सहायता से देख सकते हो, नहीं तो आप नवीन संस्करण इसका ले सकते हो। दोस्तों इसमें एक बात ध्यान रखने वाली है कि आपके जो एजुकेशन मैनेजमेंट का जो सिलेबस है उसमें लाइन दे रखी है education management, education scenario in Rajasthan और राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, यानी शिक्षा का अधिकार 2009। तो शिक्षा का अधिकार 2009 के 4-5 क्वेश्चन पक्के आने हैं, तो इसको आप पहली प्रायोरिटी में रखोगे। इसके बाद दोस्तों अगर आपके आसपास मिडिल सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी सरकारी स्कूल है तो उनमें जाके आप क्या है, शैक्षिक प्रबंधन की इस प्रकार की बुक्स मांग सकते हो। ये बुक्स क्या ऑथेंटिक होती है थोड़ी और इसमें विस्तार से दे रखा होता है। तो आप अपने आसपास इस प्रकार के जो बुक्स है वो भी आप सर्च करके और इनसे पढ़ सकते हो। बुक्स के अलावा दोस्तों मैंने G Help Suratgarh की टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी। टेस्ट सीरीज का दोस्तों ये फायदा रहा भी सिलेबस कब हो गया पता ही नहीं चला, क्योंकि टॉपिक दिया जाता था और हर संडे को टेस्ट होता था। तो आप भी G Help Suratgarh की ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। बहुत ही कम फीस के अंदर अच्छा मैटर दिया जाता है, अच्छा क्वेश्चन पेपर दिया जाता है और हम खुद का आकलन कर सकते हैं, हम हमारी रैंक देख सकते हैं अभी हमारी रैंक कहाँ तक है, कंपटीशन की भावना बढ़ती है। तो आप भी G Help Suratgarh dot com की जो टेस्ट सीरीज है वो जरूर ज्वाइन करें। दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई प्रश्न बनता है तो उसको कमेंट करें, मैं उससे उसका जवाब दूंगा। और अगर आप भविष्य में भी स्कूल व्याख्याता प्रथम प्रश्न पत्र के लिए कोई टिप्स या स्टडी मटेरियल हमारे चैनल पर प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को अवश्य ही आप सब्सक्राइब करें। आशा करता हूं कि आप भी एक दिन स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा में सफल होंगे। बेस्ट ऑफ लक और thank you for watching my video.